तो गाइज़ आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाला हूँ, मैं आपको बता दूँ कि जब आप इस मूवी को देखोगे तो आप बिल्कुल भी बोर नहीं होने वाले हो, क्योंकि इस मूवी में भर भर के इंटीमेट सीन्स हैं जो कि आपको बोर नहीं होने देंगे। जिस अमाउंट में इस मूवी में इंटीमेट सीन है, उससे भी ज़्यादा इस मूवी में हमें ड्रामा दिखाया गया है। तो मूवी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। मेरी रिकमेंडेशन पे आप एक बार ज़रूर इस मूवी को देखना और उससे पहले ANIKET EXPLAINED देख लो। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। मूवी की स्टार्टिंग में हम लोग मासिमो नाम के एक गैंगस्टर को देखते हैं जो कि एक लड़की को देख रहा होता है और वो उसे पसंद आने लगती है। और तभी हम लोग देख रहे हैं कि इन लोगों की एक मीटिंग चल रही होती है गैंगस्टर से, और वो गैंगस्टर्स यहाँ पर इन दोनों को मार देते हैं। पर इस शूट आउट में मासिमो बच जाता है और उसके डैड की डेथ हो जाती है। इसके बाद हम लोग मासिमो को देखते हैं जो कि अपने डैड का जो बिजनेस था, यानी कि इनका जो गैंगस्टर्स बिजनेस था, ये उसे हैंडल करता है। उसी दूसरी तरफ हम लोग लॉरा को देखते हैं जो कि वही लड़की थी। वो लड़की अपने रिलेशनशिप से कुछ ठीक नहीं थी। हम लोग देखते हैं लॉरा अपने बॉयफ्रेंड के साथ बैठी होती है और वहाँ पर पार्टी कर रहे होते हैं क्योंकि लॉरा का बर्थडे था और उसका बॉयफ्रेंड उसके सभी दोस्तों को लॉरा के बर्थडे की खुशी में पार्टी दे रहा था। दूसरी तरफ हम लोग मासिमो को देखते हैं जो कि अपने अंकल से एक बैड न्यूज़ सुनता है और पीछे खड़ी एक लड़की के साथ जो कि उसके प्लेन में थी उसके साथ इंटीमेट होता है। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं उस लड़की को यानी कि लॉरा को जो कि इस पार्टी से बाहर निकल आई थी। वहाँ पर उसे मासिमो पीछे से मिलता है और वो उससे कहता है क्या तुम खो गई हो। तभी वहाँ पर हमें ये सीन दिखाया जाता है कि अगले दिन जो वो लड़की यानी कि लॉरा नाम की लड़की वो मासिमो के घर में थी। यहाँ पर मासिमो उसे किडनैप करके लाया था। अब हम यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ पता पड़ती है कि मासिमो यहाँ पर उस लड़की को बताता है कि उसने उस लड़की को पाँच साल पहले देखा था जब उसके डेथ की, जब उसके डैड की डेथ हुई थी, यानी कि जब वो शूट आउट हुआ था। जब उसकी आंखें खुली थी तो उसकी आंखों पे धीरे धीरे उस लड़की की रोशनी नज़र आई थी जो कि लॉरा थी। अब वो यहाँ पर उसे बताता है कि वो पागलों की तरह उसने कोई भी कंट्री नहीं छोड़ी लॉरा को ढूंढने के लिए और वो फाइनली उसे मिल गई है। अब वो चाहता है कि लॉरा उसके साथ रहे। वो यहाँ पर उसे कहता भी है क्योंकि लॉरा तो नहीं मानती कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, मेरा बॉयफ्रेंड है। तो मासिमो उसे उसके बॉयफ्रेंड के सभी काले चिट्ठे बताता है जो कि वो किसी और लड़की के साथ रहता था, वो सिर्फ लॉरा को धोखा दे रहा था। अब यहाँ पर जो मासिमो था वो लॉरा से ये भी कहता है कि मैं यहाँ पर तुमसे एक चीज़ चाहता हूँ कि मैं तुम्हें सिर्फ तीन सौ पैंसठ दिन दूंगा मुझसे प्यार करने के लिए, और अगर तुमने मुझसे इन तीन सौ पैंसठ दिनों में तुम्हें मुझसे प्यार नहीं हुआ तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। इस बात पर दोस्तों यहाँ से जो मासिमो होता है ये बात कह के चला जाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं अगले सीन में, क्योंकि जो लॉरा थी वो मासिमो को बहुत टीज़ करती थी अपने कपड़े उतार के। तो एक दिन मासिमो ने भी उसे टीज़ करने का सोचा। उसने लॉरा को एक बेड से बांध दिया और एक लड़की को बुलाया। वो लड़की दोस्तों यहाँ पर आती है और मासिमो उसके साथ इंटीमेट होता है लॉरा के सामने ही, जिससे कि लॉरा की जो ऑर्गेज़म था वो भी जाग जाता है। क्योंकि मासिमो अब उसे टीज़ कर रहा था तो वो उसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा था। तो मासिमो उसे कहता है कि अब तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, हम लोगों को एक पार्टी में जाना है।
इसके बाद दोस्तों ये लोग एक बॉल पार्टी में जाते हैं, जहाँ पर जो लॉरा थी वो मासीमो के ही एक अपोनेंट से, जो उसके साथ एक दोस्ती का हाथ बढ़ाने आया था। गाइज लॉरा यहाँ पर मासीमो को टीज़ करने के लिए उस आदमी के अलग अलग जगह पर हाथ लगा रही थी, तो वो आदमी भी अब यहाँ पर अट्रैक्ट हो गया था उससे। पर यहाँ पर जब मासीमो आता है वो उस आदमी के लिए एक गन निकाल लेता है और उसके हाथ पे गोली चला देता है। अब अगले सीन में हम लोग लॉरा को एक बोट में बैठा देखते हैं, जहाँ पर मासीमो अपने एडवाइज़र अंकल के साथ बैठा होता है और उनसे एडवाइस ले रहा होता है। वो उन्हें बताता है कि तुमने वहाँ पर गोली चला के ठीक नहीं करा, वो यहाँ पर हमारे अपोनेंट हैं और इससे हमारा बिजनेस जो है वो अफेक्ट हो सकता है। तभी वहाँ पर दोस्तों जो लॉरा है वो आ जाती है, वो मासीमो से रिग्रेट करने लगती है कि ये मैंने गलत करा, पर वो यहाँ पर कहती है मासीमो से ही कि वो तुम्हारा दोस्त था और तुम्हारे ऐसे कैसे दोस्त हैं जो अपने दोस्त की गर्लफ्रेंड के साथ ही ऐसा बिहेव करते हैं। तभी यहाँ पर लॉरा जो होती है वो पानी में गिर जाती है, तो मासीमो उसकी जान बचाने के लिए कूद जाता है पानी में ही और वो लॉरा को जिंदा एक बोट पर ले आता है और उसकी जान बचा लेता है। अब लॉरा की जैसे यहाँ खुलती है वो मासीमो को देखती है और सोचने लगती है कि मासीमो बहुत अच्छा लड़का है और उसने मेरी जान बचाई। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं कि इतना ज़्यादा इंटीमेट सीन होता है कि इन लोगों का जो इंटीमेसी सीन था वो पूरे एक घंटे चलता है, यानी कि इनको जो इन दोनों के बीच में इंटीमेट हुआ था वो पूरे एक से डेढ़ घंटे चला था। अब दोस्तों इसके बाद हमें नेक्स्ट सीन दिखाया जाता है जहाँ पर मासीमो होता है वो अपनी गर्लफ्रेंड लॉरा को एक पार्टी में लेकर जाता है, जहाँ पर हमें अलीना मिलती है जो कि मासीमो की ही एक्स गर्लफ्रेंड थी। यहाँ पर वो लॉरा को चिढ़ाने लगती है और उसे सब सच्चाई बताने की कोशिश करती है, पर मासीमो उसे ऐसा करने से रोक देता है और वो लॉरा को थोड़ा सा दूर ले जाता है। यहाँ पर लॉरा भी उससे पूछते है कि लड़की कौन है, तो मासीमो उसे सच बता देता है कि मुझे जब से तुम मिली हो मैंने उसे छोड़ दिया है और वो मेरी एक्स गर्लफ्रेंड थी। गाइस अब इस सीन के बाद हम लोग देखते हैं कि जो लॉरा थी वो मासीमो से प्यार करने लगी थी, क्योंकि अब उसे लगने लगा था कि मासीमो उसके लिए लॉयल है और वो अपनी एक्स को भी छोड़ सकता है, क्योंकि वो दोनों एक टॉक्सिक रिलेशनशिप में थे, मासीमो और उसकी एक्स गर्लफ्रेंड अलीना। अब इसके बाद जो यहाँ पर लॉरा होती है वो मासीमो से कहती है कि मैं अपने फ्रेंड से मिलना चाहती हूँ कुछ दिनों के लिए, तो मासीमो इस चीज़ के लिए राज़ी हो जाता है और लॉरा को अपनी फ्रेंड के पास भेज देता है। ये दोनों दोस्तों एक पार्टी में जाते हैं, वहाँ पर ये लोग पार्टी कर रहे होते हैं। तब यहाँ पर लॉरा का जो एक्स बॉयफ्रेंड होता है मार्टिन, वो यहाँ पर आता है पार्टी में और लॉरा को छेड़ने लगता है और लॉरा उससे जान बचाकर किसी न किसी तरह अपने रूम में आ जाती है बचकर, और वहाँ पर मार्टिन भी आ जाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं जो मासीमो था वो उसी रूम में था जहाँ पर लॉरा आई हुई थी। तो मासीमो जो होता है वो डरा कर धमका कर यहाँ पर मार्टिन को उसके रूम से बाहर निकाल देता है। फिर से एक बार हमें यहाँ पर एक इंटीमेट सीन दिखाया जाता है लॉरा और मासीमो के बीच में। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं मासीमो लॉरा को शॉपिंग के लिए लेकर जाता है और ये लोग फिर से इंटीमेट होते हैं। अब भाई कितना ज़्यादा इंटीमेट करेंगे ये तो आपको मूवी देखने पर ही पता पड़ेगा। बस मैं आपको एक हिंट दे दूं, जब भी ये लोग अकेले होते थे और इन्हें कोई प्राइवेट जगह मिलती थी तब ये लोग इंटीमेट होते थे।
अब इसके बाद दोस्तों हम लोग देखते हैं मासिमो लॉरा को लेकर जाता है उसके यहाँ पर और उसे कहता है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। ये बात सुनकर लॉरा भी खुश होती है और वो यहाँ पर मासिमो के एडवाइज़र के साथ बैठी होती है और उनसे कहती है कि मैं चाहती हूँ कि मेरी फ्रेंड मेरे साथ मेरी शादी में आए, क्योंकि मासिमो ने मना कर दिया था कि तुम्हारे घर से कोई भी हमारी शादी में नहीं आएगा और सिर्फ तुम्हारे पेरेंट्स भी नहीं आएंगे। तो यहाँ पर जो लॉरा होती है वो यहाँ पर कहती है कि मैं अपनी सिर्फ फ्रेंड को बुलाना चाहती हूँ, अगर तुम मान जाओ तो। ये बात सुनकर मासिमो भी मान जाता है और अब दोस्तों इन दोनों की शादी होती है और वहाँ पर लॉरा की फ्रेंड भी थी। ये लोग लॉरा की शादी के लिए एक ड्रेस बुक करवाने के लिए आए थे। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं दोस्तों ये जो अब सीन चल रहा है ये एंड सीन चल रहा है, तो इसे ध्यान से सुनना अगर आपको एंडिंग की AXPLANATION अच्छी लगे तो, एंड चैनल को SUBSCRIBE तो कर ही देना। अब हम लोग देखते हैं कि जो लॉरा होती है वो अपनी फ्रेंड के साथ कार में आ रही होती है और वो फ़ोन मिला रही होती है मासिमो को, पर मासिमो का फ़ोन नहीं मिल रहा होता है। इसके बाद दोस्तों हम लोग देखते हैं यहाँ पर एडवाइज़र अंकल को, जो मासिमो के एडवाइज़र थे, उनके पास एक कॉल आता है कि जिस गैंगस्टर को मासिमो ने मारा था, उसकी गोली मारी थी, वो गैंगस्टर यहाँ पर लॉरा को मारने वाला है। ये खबर जैसे ही उन एडवाइज़र को मिलती है वो यहाँ पर फ़ोन करने वाले होते हैं मासिमो को, पर उनका कॉल नहीं मिल रहा था। पर तभी हम लोग देखते हैं लॉरा एक टनल के पास से गुजरती है, तभी यहाँ पर हमें गोली की आवाज़ सुनाई देती है। मासिमो कॉल नहीं उठा रहा था तो वो अंकल मासिमो के पास जाते हैं, उन्होंने बताते हैं और मासिमो को जैसे ही ये खबर मिलती है वो एकदम से ब्रोक हो जाता है, टूट जाता है और वहीं बैठकर रोने लगता है। यहाँ पर हम लोग लॉरा की कार को खड़ा हुआ देखते हैं किनारे पर और यहाँ पर हमें लगने लगता है कि लॉरा को किसी ने गोली मार दी है। अब दोस्तों यहाँ पर हमें देखना यह है कि इसके नेक्स्ट पार्ट में क्या होता है, कि क्या लॉरा मरी है या नहीं। तो ये देखने के लिए चैनल में बने रहना इसकी अगली AXPLANATION देखने के लिए।